और दोस्तों देसी गोवंश की जो मुहिम को है जो पूरा करते हुए आज की जो पहले नंबर पे जो गोवंश आप देख पा रहे हो वीडियो के अंदर, गाय की डिटेल के बारे में अगर अपने दोस्तों बात करें तो इस गाय ने दूसरी बार यानी कि सेकेंड टाइम काफ को जन्म दिया है और इसके साथ में जो काफ है वो आप देख पा रहे हैं साहिवाल ब्रीड के अंदर है। जी हाँ दोस्तों, फीमेल काफ है साथ में और फीमेल काफ है वो बहुत ही प्यारा है, साहिवाल ब्रीड के अंदर है। गोवंश की अगर क्वालिटी के बारे में बात की जाए तो आप देख सकते हैं मादे की शेप, कमल की पंखुड़ियों के समान इसके लंबे कान, हम्प का साइज और इसके साथ में दोस्तों करव ली हुई कमर। और पीठ पुट्ठे का स्लोप के बारे में बात की जाए दोस्तों तो पीठ पुट्ठे का स्लोप है वो भी बहुत ही बेहतरीन और शानदार है। टीट्स का साइज के बारे में अगर बात करें, चक चक टीट्स का जो साइज है वो मुठिया थन है और थनों के अंदर जो गैप है वो भी बहुत ही बेहतरीन और शानदार आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों पूंछ की बात करें जो कि लंबी पूंछ है, धरती को टच करती हुई, क्योंकि पूंछ के बाल थोड़े ज़्यादा लंबे थे इसलिए हल्के से नीचे के जो बाल है वो कट कर दिए गए हैं। और दोस्तों इसके बाद गाय के अडर की क्वालिटी को देखते हुए इसके पीठ पुट्ठे का स्लोप की बात की जाए या फिर इसकी हाइट लेंथ की बात की जाए तो हाइट लेंथ इसकी वो भी बहुत ही बेहतरीन है। पीठ पुट्ठे का जो स्लोप है वो आप देख लीजिए। और जो साहिवाल की जो मेनली जो ब्रीड की निशानी रहती है, जो मूत्र मार्ग जो आप देख पा रहे हैं बिल्कुल ब्लैक कलर के अंदर, और टीट्स का साइज है वो आप देख लीजिए, मोटिया थन है। और दोस्तों इसके बाद अगर अपने दूध देने की क्षमता के बारे में बात करें तो इसकी जो मेनली जो दूध देने की क्षमता रहने वाली है वो 17 से 18 लीटर के समथिंग की रहने वाली है। अभी गाय की ताज़ी ही अभी डिलीवरी हुई है और गाय की डिलीवरी का अभी दो दिन का टाइम हो चुका है। दो दिन का टाइम होने के बावजूद अभी जो गाय के नीचे प्रेजेंट टाइम के अंदर जो नीचे जो दूध है, कच्चा खीस है वो जो कि रेडी है, वो पंद्रह लीटर के बिल्कुल तैयार है। यानी कि चौदह से पंद्रह लीटर के बीच में जो कच्चा दूध खीस है वो बिल्कुल रेडी है, जो कि आप एक टाइम या दो टाइम मिल्किंग चेक करके खरीद सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद में अगर मेनली बात आती है इसकी कीमत की, इसकी कीमत क्या होनी चाहिए, तो एटी थाउजेंड, अस्सी हजार रुपए के अंदर आज ये गोवंश आपके लिए सेल के लिए। तो इसके साथ में अगर इसकी कीमत के बारे में अगर अपने बात करें तो इसकी जो कीमत रखी गई है वो एटी थाउजेंड के अंदर आज आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। दोस्तों गोवंश और ये गोवंश की प्राइस जो आपको कैसी लगी, एक तो हमारे को इसकी कमेंट करके माध्यम से जरूर बताइएगा। और उसके बाद में दोस्तों सेकंड नंबर पे जो आप गाय देख पा रहे हो, और दोस्तों दूसरे नंबर पे जो आप ये गाय देख पा रहे हो, सेकंड नंबर की जो गाय है, इस गाय के डिटेल के बारे में अगर अपने बात करें तो इसने दूसरी बार मेल काफ को जन्म दिया है। जी हाँ दोस्तों, साहिवाल ब्रीड का इसके पास में जो मेल काफ है, बछड़ा है। और दूध देने की क्षमता के बारे में दोस्तों अगर इसकी बात करें तो 15 से 16 लीटर के करीब यह दूध देने की क्षमता रखने वाली है। जी हाँ दोस्तों, 16 लीटर लगभग आराम से दूध देने की क्षमता रखेगी। और अगर अपनी प्रॉपरली अगर अच्छी डाइट, अच्छी मेंटेनेंस करते हो, संभाल अच्छी करते हो, तो लगभग सत्रह से अठारह लीटर तक की भी दूध निकाल सकती है। क्योंकि दोस्तों मेनली जो डिपेंड इसी पे करता है दूध निकालना, क्योंकि हल्की सी क्रॉस ब्रीड के अंदर गाय है और दूध देने की क्षमता अगर आप चाहते हो प्रॉपर रहे तो प्रॉपर डाइटिंग, प्रॉपर संभाल की ज़्यादा जरूरत पड़ती है। थोड़ा सी इसलिए कर रही है क्योंकि गाय ने अभी बच्चे को जो अभी दो से तीन घंटे पहले ही काफ को जन्म दिया है, मेल काफ है, वो आप देख पा रहे हैं।
दो घंटे के ऊपर का लगभग टाइम हुआ है। जेर वगैरह इसने बढ़िया कंप्लीट डाल दिया है और दो घंटे पहले ही इस गाय ने जो बच्चे को जन्म दिया है। और दोस्तों देखिए, अडर की क्वालिटी, टीट्स का साइज़ बहुत ही बेहतरीन, शो क्वालिटी का अडर की क्वालिटी है। टीट्स का साइज़ है वो भी बहुत ही प्यारा है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसकी माथे की शेप के बारे में, तो हल्का सा जो जर्सीपन को क्रॉस का जो ब्रीड है वो इसमें दर्शा रहा है। हम्प का जो साइज़ है वो बिल्कुल गायब है, क्योंकि वो शुद्धता में परिपूर्ण होती तो हम्प का साइज़ अपने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हम्प साइज़ देखने को मिलता। जैसे कि पहले नंबर पर जो गाय आपने देखी, ये क्रॉस ब्रीड के अंदर है और ये आज आपके दोस्तों सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। अगर इस गाय की कीमत के बारे में बात करें तो इसकी जो कीमत रखी गई है वो बासठ हज़ार रुपये, सिक्सटी टू थाउजेंड के आज ये आपके लिए सेल के लिए उपलब्ध करवाई जा रही है। तो दोस्तों दोनों गोवंश की जो जोड़ी है ये आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से आप हमारे को जरूर बताइएगा। और दोस्तों इसके साथ में ये जो रेड कलर का जो सब्सक्राइब का बटन है दोस्तों वो भी आप पहले जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो चैनल पर आने वाली जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन, उस गाय के बारे में जानकारी आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय गौ माता।